Brought to you by V Guard, co powered by Sensodyne and Vimal. बोलो जुबां केसरी।
नमस्कार, टीवी नाइन डिजिटल देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं साजिद अली। चुनावी विसात पर Akash Anand ने एकाएक धड़ाधड़ दस रैलियां कर दी। शिक्षा, स्वास्थ्य, नौकरी, बेरोजगारी तमाम जैसे मुद्दों पर आक्रामक तेवर दिखाए। लोगों को उनके भाषण भी पसंद आने लगे। लेकिन अचानक सीतापुर की रैली के बाद ऐसा क्या हुआ कि Akash Anand की रैलियां बंद हो गई। एक भी रैली अब नहीं हो रही है और अब आगे क्या होगा इसके बारे में भी कोई सूचना नहीं है। तो आज इसी खास मुद्दे पर हम जानकारी के लिए, विश्लेषण करने के लिए और डिस्कस करने के लिए यहाँ पर आए हैं। हमारे साथ हमारे सहयोगी पुष्कर चौहान जी भी हैं। पुष्कर जी, Akash Anand एकदम तेजी से उभरे, सोशल मीडिया से लेकर सियासी गलियारे तक, बका एकदम जो उन्होंने जो बयान दिए वो सरकार से लेकर विपक्ष तक सबकी नज़र उन पर चली गई, लोगों को उनके भाषण भी पसंद आने लगे। लेकिन सीतापुर की रैली में जो एक बयान दिया उन्होंने, उसके बाद उनकी रैलियां लगातार रद्द कर दी गई। एक मई को जो रैली होने वाली थी वो भी रद्द कर दी गई और आगे का भी जो कार्यक्रम है वो भी रद्द किया गया। आपके हिसाब से अचानक ऐसा क्या हुआ?
मैं थोड़ा सा आपको बताऊं कि जब वो सीतापुर में रैली में सरकार को बड़े तल्ख अंदाज में, बहुत तल्ख अंदाज में बोलते हैं कि ये ऐसी सरकार है, मैं उन विवादित शब्दों का इस्तेमाल नहीं कर रहा हूं, सरकार पर बिल्कुल जो मतलब सबसे सीवियर अटैक हो सकता है वो था।
हम्म। हम्म।
यहाँ तक कह गए आतंकवादियों की सरकार है, गद्दारों की सरकार है। अब क्या हुआ उसके बाद जब उन पे FIR दर्ज हुई और FIR दर्ज होने के बाद उसके बाद आनन फानन में अट्ठाईस अप्रैल को उन्होंने लास्ट रैली करी और उसके बाद इनफैक्ट मैं आपको बताऊं, सबसे पहले Akash Anand ने रिएक्शन टीवी नाइन को ही दिया था और हमने चलाया था।
हम्म। हम्म।
जब उनसे रात में वो पहुंचे FIR दर्ज होने के बाद, उन्होंने कहा सरकार डर गई है, सरकार डर गई है इसलिए FIR करवा रही है। उसके बाद से जो Akash Anand धीरे धीरे पर्दश से गायब हुए, लोगों का नजर नहीं गई कि कहाँ है क्या है बोला। लेकिन अब मैं आपको थोड़ा पीछे ले चलता हूं, अप्रैल में उन्होंने जब बिजनौर से अपनी सभा शुरू की थी ना, और चंद्रशेखर की नगीना सीट भी बिजनौर जिले में आती है, उन्होंने बिना बेलगाम बेलाग हुए, बिना नाम लिए कहते ना, सीधे बोल दिया, बोले कुछ लोग ऐसे हैं जो हर जगह हर दरवाजे घूम रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। हाँ, हाँ। हाँ।
और मतलब एक जो बज उस दिन बिजनौर से Akash Anand सोशल मीडिया पर मीडिया पर चर्चा का विषय बन गए। फिर उसके बाद Akash Anand ने इंटरव्यूज भी देने शुरू किए।
लेकिन आकाश वो वो सवाल उठा रहे थे, Mayawati की रैली नहीं हो पाई थी चौदह तेरह तारीख तक, तेरह अप्रैल तक, जबकि प्रथम चरण के उन्नीस अप्रैल को पड़ना था वोट और सत्रह अप्रैल को खत्म हो रहा था।
हम्म।
लेकिन चौदह अप्रैल को जब Mayawati ने रैली की, उससे पहले वो बज़ जो कहते हैं ना सियासी बज़ क्रिएट कर चुके थे और बोले कि हर जगह काम हो रहा है, इससे आप लोग बेफिक्र रहिए। अब जो टिकट बंटवारा है ये हम किसी की बी टीम नहीं है, आप देखिए हम जनता के लिए काम कर रहे हैं, हम समाज के लिए काम कर रहे हैं। आप जो सरकार बेरोजगारी पर नहीं बोल रही है, जो सरकार महंगाई पे नहीं बोल रही है, हम उसको उखाड़ फेंकेंगे। मतलब उन भीड़ आई रही थी, बसपा की रैलियों में भीड़ आना कोई बड़ी खबर नहीं है, लेकिन जिस अंदाज में Akash Anand आए और उन्होंने बोलना शुरू किया, उससे ये लगा।
हम्म। जी। हम्म।
और उसी दौरान जो मेरठ में देवव्रत त्यागी को जो लोग मान रहे थे कि किसी मुस्लिम को टिकट मिलेगा, और हर जगह जि, जिस तरीके के टिकट बंटवारे देखने को मिले, बोले Mayawati ने तो कमाल ही कर दिया है।
हम्म।
फिर लेकिन वो हम जाएंगे कैसे Mayawati ने तड़ातड़ तड़ातड़ टिकट भी बदले, लेकिन हम लोग Akash Anand पर रुकते हैं।
हम्म।
Akash Anand की तरफ से कल ही सफाई दी गई कि नहीं नहीं अब Mayawati की रैलियां हो रही हैं, नहीं। लेकिन जो हमको ए, जानकारी मिली है और जो हम लोग बात कर रहे हैं सूत्रों से, वो ये कह रहे हैं कि Mayawati को ये वाला एग्रेशन अखिलेश ए, Akash Anand का पसंद नहीं आया है।
पसंद बिल्कुल।
अब वो जो लगातार एकदम से अटैक, मतलब एक आप समझ रहे हैं ना, नौजवानों को क्यों कहा गया है कि वो कुछ भी बदल सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
आपने दिया कोऑर्डिनेटर, वो जान गया जमीन पे काम है नहीं, लोगों में गुस्सा है, अगर हम धीमे धीमे बात करेंगे तो जुड़ेंगे नहीं।
बिल्कुल।
और वो आकाश के ऊपर कोई बैग एंड बैगेज नहीं था कि हम यहां से आए हैं, ये है। उन्हें Mayawati ने जिम्मेदारी दी थी, बोले आप कीजिए। और यही जो उनका ज्यादा तेज चलना, जो Mayawati के कोटरे के लोग थे, उन्होंने कहा बहन जी ये गड़बड़ हो जाएगा, ये अरे क्या आप सोचिए ना, हमीरपुर में जब रैली कैंसिल हुई, वहां का जिलाध्यक्ष कह रहा है कि स्वास्थ्य खराब हो गया था इसलिए, लेकिन कोई स्वास्थ्य नहीं खराब है, स्वास्थ्य असल में सियासी स्वास्थ्य खराब हो रहे थे।
हाँ। हम्म। स्वास्थ्य खराब हो गया है।
और वो, वो स्वास्थ्य आप समझिए चौदह और उन्नीस जो बीजेपी की लीड आई है, इससे किसी से नहीं छुपा है कि दलित वोटर बीजेपी में चौदह, सत्रह, उन्नीस, बाईस शिफ्ट किया है।
हम्म। हम्म।
और वो शिफ्ट ही जब Akash Anand ने कागज देखे और देखा कि हम लोग हमारे साथ जुड़े हैं लेकिन उनको मिल नहीं पा रहा है कि Mayawati जी की तबीयत भी खराब थी और बाकी कोई नेता काम कर नहीं रहा था, क्योंकि बाईस के चुनाव में उन्होंने कहा था कि मैं नहीं बोल पा रही हूँ, मेरी वोकल कॉर्ड में थोड़ा है तो मैं थोड़ा थोड़ा पढ़ती हैं, वो ज़्यादा तेज उसमें नहीं करती।
जी जी।
जब ये सब निकल के आया और जो कोटरे के लोग थे या जो कहते हैं नहीं मैनेजर सबसे ज्यादा परेशानी, वो पहुंच गए।
मैनेजर। सर, जिस बिजनौर की रैली की आप बात कर रहे हैं वहां मैं सीधा कहूं कि चंद्रशेखर को उन्होंने निशाना बनाया और उसके बाद जब अगर ये मामला रहा कि एक FIR से डर गए, उस वक्त उन्होंने यही कहा था कि वो आते हैं सड़क पे मजमा लगाते हैं, मुकदमा हो जाता है, चंद्रशेखर तो चले जाते हैं, तो फिर तो यही वही बात हो गई कि साहब एक FIR हो गई और आप भी डर गए, चंद्रशेखर इसको मुद्दा बनाएंगे।
बिल्कुल। मैं आपको मैं नहीं, आप डरे नहीं, आप नहीं, कौन मुद्दा बनाएगा? ये तो पार्टी अध्यक्ष तय करेगा ना कि आ, आप रैली कहाँ जाएंगे करने।
हम्म
ये तो एक सिस्टम है। आप हम आप किसी कंपनी में काम करते हैं, हर आदमी के रोल है कि पुष्कर चौहान क्या करेंगे, साजिद अली क्या करेंगे। वैसे ही अब वो देखिए, ये चुनावी माहौल है, इसमें आप किसी के ये नहीं रोक सकते।
हम्म
भाई जो जो लड़का इतना लोग बात कर रहे हैं ना कि जब Akash Anand इतना बढ़िया कर रहे थे, रैली में भीड़ आ रही थी, इसका क्या मतलब है कि अब Mayawati की रैलियां ज्यादा है इसलिए Akash Anand नहीं करेंगे?
वही
वो वहीं थोड़ी ना कर रहे थे जहां Mayawati करने जा रही थी, और कर भी रहे हैं तो वो Mayawati के लिए तो कर रहे हैं।
Mayawati का। और उन्होंने वक्त पे ऐसे मुद्दों को लिया, पेपर लीक,
बिल्कुल, पेपर लीक पे, नौजवानों के शिक्षक भर्ती, उन्होंने वो अग्निवीर पे बोले।
नौकरी, हाँ। बिल्कुल।
आप ये सोचिए, महंगाई पे बोल रहे हैं और वो सरकार को सीधे ठोक रहे हैं, कह रहे हैं ये क्या बता रहे हैं
और एक जिस दौर में जिस वक्त बीजेपी किसी न किसी तरह से उस मामले को हिंदू मुस्लिम या राम मंदिर वाले मुद्दे पर लेकर आ रही है, Akash Anand बाबरी मस्जिद और मुस्लिम वाले तमाम मुद्दों पर तक चले गए।
आप। हर वो मुद्दा उन्होंने उठा दिया जिसकी उम्मीद ही नहीं थी और जो ये माना जा रहा था।
हम्म
आप ये देखिए, अगर Akash Anand ने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का बहुत बड़ा वायलेशन किया था तो जब FIR दर्ज हो गई तो इसको रोक लगानी चाहिए थी ना, सुरजेवाले पे, सुरजेवाला को लगी थी ना रोक, तो फिर इन पे लग जाती, तब पार्टी बैठा लेती।
चुनाव आयोग जी,
और हुआ क्या कि वो जो प्रेशर आया, जो अदृश्य प्रेशर है जिस पर बड़ी बात होती है, हाँ, जिसपे आपने भी कह रखा है क्या सरकार पर फायर होना गले की फांस बना, क्वेश्चन मार्क है।
हाँ हम्म जिसकी बात विपक्षी भी करता है, सवाल सवाल यही है।
सवाल यही है भाई, एक FIR से क्यों डर गए Akash Anand, क्यों डर जाएंगे?
हाँ।
वो उनको डरना होता तो फिर वो पहले से ही उनको Mayawati ने फ्री हैंड छोड़ रखा है। लेकिन जो मैनेजर्स होते हैं ना पार्टी में, वो इतना, अब आ, आप लोकसभा चुनाव हो रहा है, अगर कहां Mayawati गठबंधन में दस आई थी, नहीं तो चौदह में जीरो हो गई है।
हाँ।
बारह साल से आप सत्ता के आसपास नहीं जा पा रहे हैं और एक नया युवा लड़का आया और उसने वो बज क्रिएट कर दिया और वो चर्निंग शुरू हो गई, जहां जीत नहीं सक रही थी वहां फाइट में आ गई, और जहां फाइट में है अब लोग चर्चा कर रहे हैं नहीं सहारनपुर में माजिद अली सही लड़ गया, हम रिजल्ट पे जाते नहीं हैं।
कोशिश, बिल्कुल। हम्म।
एक आप जब हम आप भी काम करते हैं ना, तो जब हमारे सीनियर्स होते हैं तो बोलते हैं ना कि नहीं काम अच्छा किया है, आप मेहनत करते रहिए, रिजल्ट मिलेंगे।
बिल्कुल। और
और वही चीज Akash Anand पे आसपास, इसी को सियासत कहते हैं। जब आप ईमानदारी से काम करने निकलते हैं ना तो आसपास वाले लोग आपके पुराने, इसमें मैं राहुल गांधी भी कहूंगा, राहुल गांधी जब अकेले वो लॉन्चिंग कहती है बीजेपी सौ बार हो गई, जब वो नया मुद्दा लेके चलते हैं तो पीछे उनके राजीव गांधी का बयान, इंदिरा गांधी का बयान, नेहरू जी का बयान, अब उसके जवाब दें कि वो अपना चले।
हम्म। बिल्कुल। और आपने ये वाली बात बहुत बड़ी बात कही कि जैसे उनके आक्रामक तेवर देखे उसी को लेके बहन जी के पास लोग पहुंच गए कि ये हमारी विचारधारा नहीं है और बहन जी गड़बड़ हो जाएगा मामला।
नहीं नहीं, अरे अब अब मैं मैं हम आपने सुना है ना काशी राम जी क्या क्या मन से कहते थे, तब नहीं वो आक्रामक नहीं था।
और मैं तो कह रहा हूं कि अगर तीसरे चरण में अगर वो वही, हाँ बिल्कुल,
वही हम कह रहे हैं कि जो फिर ये आरोप लगने लगते हैं ना बीएसपी किसी और के लिए काम कर रही, उस इमेज को मात्र 20 से 25 दिनों के चुनाव में कम से कम यू, क्योंकि बसपा का बसपा का कहां पे जोर है, यूपी जीतेंगे तो देश में हर जगह सीटें आने लगेंगी, लेकिन यूपी में ये वो तोड़ रहे थे Akash Anand कि नहीं बीजे बीएसपी अपनी जगह काम कर रही है, वो ना बीजेपी से मिली है ना एसपी से मिली है।
खासकर तीसरे चरण में भी। यूपी, हम्म हम्म
और आप देखिए उन्होंने गठबंधन को लेके नहीं, उनके ट्वीट्स आप देखिए ना, जब छह मतलब जब से उनको नेशनल कोऑर्डिनेटर बनाया गया था, वो गाय बगाए मतलब बिल्कुल वहीं पे रख देते थे।
बिल्कुल,
प्रमोशन पे आरक्षण पर ए, के लिए समाजवादी पार्टी घेर लिया, मतलब उन्होंने कह दिया, बोले डरने की जरूरत नहीं है, हम लड़ रहे हैं।
हम्म
तो जब आप इन तेवरों के साथ जाते हैं ना, तो वो तेवर फिर आपको रिजल्ट ये भी दे सकते हैं।
हाँ। और सर एक खबर ये भी है कि जो कोऑर्डिनेटर, चलिए स्वास्थ्य खराब है या किसी और कारण से आप रैली नहीं कर रहे हैं, कोऑर्डिनेटर की जो मीटिंग्स हो रही है वहां भी Akash Anand फिलहाल नहीं जा रहे हैं। और एक खबर यह है कि उनको यहां से दक्षिण में भेजा जाएगा प्रचार के लिए।
नहीं, मैं मेरी जो जानकारी, अब दक्षिण में बचा कहाँ चुनाव?
हम्म
पांच तारीख को आज लास्ट लास्ट डे है तीसरे चरण का, अब तेलंगाना जाएंगे क्या?
हम्म हम्म
वहां भी हो जाएगा। आप कर्नाटक हो गया, तमिलनाडु हो गया, कर्नाटक में दूसरे चरण में सारी सीटें कंप्लीट हो जाएंगी।
हम्म
अब आप कहाँ जाए भाई? आ, फिर वही बात है, आप हमारे सबसे ताकतवर सिपाही हैं, हम काम आपको भेज दें, जब चुनाव छोड़ के कह दें गोवा गोवा कवर कराइए, तो फिर तो गोवा में थोड़ी ना साजिद अली का यूपी पे मास्टरी है ना भाई।
हाँ भेज,
आधिकारिक तौर पर तो आ जाएगा कि गोवा में भी चुनाव है, वहां आप ले आइए, वहां दो सीटें हैं।
हाँ।
और जो साजिद अली का काम है वो यूपी पे काम है पूरा, मध्य प्रदेश में काम है, राजस्थान में काम है,
तो अगर इस तरह से कदम खींचे हैं बसपा ने और एक FIR के बाद सवाल उठने अगर लाजमी है, तो कहीं ना कहीं एनडीए के साथ इंडिया गठबंधन भी फिलहाल तो राहत महसूस करेगा ना सर?
तो सवाल उठेंगे। इंडिया गठबंधन की दोनों में बल्ले बल्ले, वो खड़े थे,
हम्म
तब वो सीधे दलित वोट काट रहे थे, जब जहां जहां रैली कर रहे थे।
हाँ।
अब रोक दिया, अब इंडिया वाले बता देंगे देख लीजिए Mayawati क्या कर रही हैं।
हम्म।
और वैसे भी Mayawati ने जहां जहां कैंडिडेट चेंज किए, जितने कैंडिडेट चेंज किए हैं, वो सीधा मैसेज जा रहा है। देखिए ये Mayawati पर 2022 में जब वो सिर्फ एक सीट जीती विधान विधानसभा में, तब ये लग गया आरोप।
हम्म।
हमें आपसे छुपा नहीं है, हम ये नहीं कह रहे हैं, जो आरोप है वो पार्टी दे नहीं दे, ये पार्टी की समस्या है ना। ये साफ कहा गया कि टिकट बीजेपी ऑफिस से बटे थे, वही टिकट बटे।
हम्म।
लेकिन जबकि हम वही कहते हैं जो एक परसेप्शन, हम लोग बात करते हैं ना, नैरेटिव चला जाता है।
हम्म।
अब हो सकता है कि Akash Anand को कोई काम हो, उनको भेजा जाना हो, लेकिन नैरेटिव क्या गढ़ गया कि वो बीजेपी पर फायर हुए तो उनको घर बैठा दिया गया। एक लाइन का नैरेटिव है ये। अब आप उस पर सफाई देते रहिए, मान लेंगे ठीक है भाई ये सफाई आ गई, हमने भी कह दिया ये सफाई, ये पब्लिक सब जानती है।
लेकिन पब्लिक ये सब जानती है करीब करीब मामला देखकर। हाँ, अगर एक FIR के बाद बसपा में इस तरह की कार्रवाई हुई है और Akash Anand के कदम सिर्फ FIR की वजह से खींचे गए हैं, तो सियासी गलियारों में जो सवाल उठ रहे हैं वो तो उठेंगे ही। फिलहाल सोशल मीडिया पर तमाम सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से चंद्रशेखर को घेरा, जिस तरह से उन्होंने तमाम मुद्दे उठाए थे और उसके बाद अचानक से मौन हो जाना या उन्हें किसी दूसरे मोर्चे पर लगा देना शायद Mayawati के लिए एक और परेशानी वाला कदम हो सकता है और एक और नुकसान भरा कदम हो सकता है। लेकिन इसके पीछे की असली वजह क्या है वो आने वाला वक्त ही बताएगा। हालांकि इसके सियासी नफ़ा और नुकसान क्या होंगे ये बहुत बड़ी बात होगी और ये देखने वाली बात होगी। तो ऐसी तमाम खबरों के लिए फिलहाल आप बने रहिए टीवी नाइन डिजिटल के साथ।